Hello Friends, स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूपी पुलिस की computeroperator Grade-A exam की। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, मैं कंप्यूटर की क्लास लेता हूं और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं परीक्षा की दृष्टि से वो मैं आप लोगों को सॉल्व कराता हूं। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग एक रजिस्टर और पेन लेके बैठते होंगे और जो ज़रूरी चीज़ें होती होंगी उन्हें आप नोट कर लेते होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ। मुझे कल एक मेल मिला, मेल मिलने से मुझे बड़ा कष्ट हुआ। भाई साहब का नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन उन्होंने दो बार computeroperator का एग्ज़ाम दिया और दोनों बार उन्हें सफलता नहीं मिली। वो बिल्कुल टूट चुके हुए हैं। तो मैं उन्हें दो लाइनों में समझाना चाहूँगा कि देखिए, दुनिया की हर चीज़ ठोकर लगने से टूट जाती है। दुनिया की हर चीज़ ठोकर लगने से टूट जाती है। एक सफलता तो ही है मेरे दोस्त जो ठोकर लगने से मिलती है। तो आपको ठोकर लगी है दो बार, कोई चिंता की बात नहीं है। इस बार आप एग्ज़ाम दीजिए और पूरे मेहनत से दीजिए। मेहनत का कोई विकल्प नहीं, आपको सफलता जरूर मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है? भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी को पूछा है। ऑप्शन में दे रखा है विप्रो, इन्फोसिस, टीसीएस या फिर एचसीएल। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसका जो सही जवाब है वो आपका है option number C, TCS. TCS जो है भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है। टीसीएस का फुल फॉर्म होता है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। यहाँ पे एक और टर्म दे रखा है एचसीएल। एचसीएल का फुल फॉर्म पूछ लेता है तो आपको याद रखना है हिंदुस्तान कंप्यूटर्स लिमिटेड। क्लियर है इतनी बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? इंस्ट्रक्शंस के समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? ऑप्शन में दे रखा है प्रोग्राम, कंपाइलर, इंस्ट्रक्टर या फिर ट्यूटर। तो मैं आपको बता दूं इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक, प्रोग्राम। प्रोग्राम क्या होता है? प्रोग्राम इंस्ट्रक्शंस का एक कलेक्शन होता है जो किसी स्पेशल वर्क को करने के लिए कंप्यूटर द्वारा एग्जीक्यूट किया जाता है। ठीक है, आप लोग सिस्टम जब यूज करते होंगे तो उसमें बहुत सारी फाइलें देखते होंगे जो डॉट ई एक्स ई के फॉर्मेट में होती हैं। ये जो डॉट ई एक्स ई होती है एक प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम ही होता है। जिसे आप लोग सॉफ्टवेयर कहते हैं, कोई सॉफ्टवेयर यूज करेंगे तो एक प्रकार की प्रोग्रामिंग ही है, वो कंप्यूटर का प्रोग्राम ही है। क्लियर है? तो इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं कि जो कंप्यूटर को बताता है क्या करना है, वो होता है आपका प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब कुछ कंप्यूटरों को एक छोटे से क्षेत्र में परस्पर जोड़ दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? कुछ कंप्यूटर को एक छोटे से क्षेत्र में परस्पर जोड़ने पे उन्हें क्या कहते हैं? मूल योजक नेटवर्क, विस्तृत क्षेत्र नेटवर्क, स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क या फिर नवीनतम नेटवर्क। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसका जो सही जवाब होगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क। स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क समझते हैं, शुद्ध हिंदी में लिखा हुआ है, ये होता है आपका लैन।
लैन मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क। जैसे बैंक में होता है, कई सारे सिस्टम जुड़े होते हैं, वो आपके लैन के थ्रू जुड़े होते हैं। और यहीं पे आपको दे रखा है विस्तृत क्षेत्र नेटवर्क। ये क्या होता है? ये आपका होता है वैन। वैन मतलब होता है वाइड एरिया नेटवर्क। ये क्या रहता है? ये एक बहुत बड़े भौगोलिक क्षेत्र को जोड़ता है, ठीक है। तो आप लोगों को पता चल गया कि लैन होगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी चिप का निर्माण किया जाता है। आईसी किस चीज़ से निर्मित की जाती है? प्लास्टिक, सिलिकॉन, फाइबर या फिर ग्लासेस। तो मैं आपको बता दूं, आईसी जो होती है वो सेमीकंडक्टर मटेरियल की बनी होती है, जो नॉर्मली सिलिकॉन में होता है, ठीक है। सेमीकंडक्टर मटेरियल सिलिकॉन का प्रयोग करके जो है आईसी का निर्माण किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल सही जवाब होगा सिलिकॉन। नेक्स्ट देखते हैं, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन का संबंध संबंध निम्नलिखित में से किस उद्योग से है? माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन का संबंध निम्नलिखित में से किस उद्योग से है? माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के बारे में आप लोग जानते होंगे, मल्टीनेशनल कंपनी है। और ऑप्शन में दे रखा है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, मदरबोर्ड, उच्च गुणवत्ता के सूक्ष्मदर्शी या फिर सर्किट बोर्ड। तो मैं आपको बताना चाहूँगा माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन जो है वो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर बनाता है, ठीक है। इसका संबंध जो है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डाटा भेजने के लिए कौन सी डाटा संचार विधि का प्रयुक्त की जाती है? एक ही समय में दोनों दिशाओं में डेटा भेजने के लिए कौन सी संचार विधि प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन में दे रखा है super duplex, simplex, half duplex या फिर फुल डुप्लेक्स। तो इसमें जो पहला ऑप्शन है सुपर डुप्लेक्स, इसका कोई रोल नहीं है, कोई संबंध नहीं इस क्वेश्चन से, क्योंकि ये स्टेनलेस स्टील की क्वालिटी को दर्शाता है। फिर बात करेंगे सिंप्लेक्स। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझाना चाहूँगा, ध्यान दीजिएगा। सिंप्लेक्स क्या होता है, अगर आप आसान शब्दों में समझें तो मैं आपको समझा दूं। देखिए, मान लीजिए एक ये डिवाइस है ए और एक ये डिवाइस है बी, इन दोनों में डेटा आदान प्रदान हो रहा है, तो ये डेटा शेयर कर रहा है, ठीक है। इसमें क्या होता है, डेटा सिर्फ एक ही दिशा में ट्रांसफर होता है, ठीक है। मतलब एक डिवाइस सिर्फ डाटा को सेंड करता है और दूसरे एंड की डिवाइस जो होती है वो डेटा को रिसीव करती है। ये आपका सेंडर हो जाएगा और ये आपका रिसीवर हो जाएगा, ठीक है। ये सेंडर है और रिसीवर, ये डेटा सेंड कर रहा है और ये डेटा रिसीव कर रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे आप ले लीजिए, जैसे कीबोर्ड होता है, माउस होता है, हाँ माउस ले लीजिए, ये माउस हो गया और ये आपका हो गया सीपीयू, ठीक है। तो माउस क्या करेगा, वो डेटा को भेजेगा, ठीक है, लेकिन सीपीयू जो है डेटा नहीं भेजेगा, ठीक है। सीपीयू केवल रिसीव करेगा, ठीक है। माउस सेंडर हो जाएगा और सीपीयू रिसीवर हो जाएगा। तो इसका एग्जाम्पल आप माउस कह सकते हैं, कीबोर्ड कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया सिंप्लेक्स। अब हम लोग देखते हैं हाफ डुप्लेक्स। क्या देखते हैं? Half duplex.
ये इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने कहा थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। इसमें क्या होता है, इसमें सिंप्लेक्स का जस्ट उल्टा होता है। इसमें डेटा दोनों दिशाओं में ट्रांसफ़र किया जाता है, लेकिन इस प्रक्रिया में दोनों डिवाइस एक दूसरे को डेटा ट्रांसफ़र तो करती हैं लेकिन एक समय में नहीं करती हैं। बात को आप समझ पा रहे हैं, मैं समझा देता हूँ। देखिए, एक ये डिवाइस है ए और एक ये डिवाइस है बी, ठीक है। एक और ये डिवाइस है ए और एक ये डिवाइस है बी, ठीक है। अब ये क्या कर रही है, ये यहाँ पे डेटा को भेज रही है, तो ये आपकी हो गई सेंडर, ठीक है, और ये आपकी हो गई रिसीवर। क्लियर है। अब दूसरी पोजीशन में क्या होगा, ये आपका रिसीवर रहेगा, ठीक है, ये रिसीवर हो जाएगा और ये आपका जो है सेंडर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये डेटा को इधर से रिसीव करेगा और ये डेटा भेजेगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ए जो है डेटा को भेज रहा है और बी रिसीव कर रहा है। यहाँ पे बी डेटा को भेज रहा है, ए रिसीव कर रहा है। दोनों की टाइम ड्यूरेशन अलग अलग है। मतलब समझ पा रहे हैं आप, मतलब जब एक डिवाइस डेटा सेंड कर रहा होगा तब दूसरा डिवाइस सिर्फ डेटा को रिसीव करेगा, डेटा सेंड नहीं कर पाएगा। डेटा दूसरा डिवाइस तभी जो है सेंड कर पाएगा जब पहला डिवाइस डेटा सेंड करना बंद कर देगा। एग्जाम्पल के तौर पे आप लोग ले लीजिए वॉकी टॉकी, ठीक है। वॉकी टॉकी आपका होता है, आप लोगों ने यूज़ भी किया होगा। वॉकी टॉकी में क्या होता है, दोनों तरफ एक एक बटन लगा होता है। जब ये वाला बटन दबाएगा तो इधर इनको आवाज़ सुनाई देगी और जब ये वाला बटन दबाएगा तो इनको आवाज़ सुनाई देगी। लेकिन अगर दोनों एक साथ बटन दबाएंगे तो ना इनको इनकी आवाज़ सुनाई देगी ना उनको उनकी आवाज़ सुनाई देगी। ये आपका होता है हाफ डुप्लेक्स, ठीक है। अब हम लोग बात कर लें फुल डुप्लेक्स की। तो फुल डुप्लेक्स में क्या होता है, इसमें डेटा एक ही समय में वायर हो या वायरलेस की प्रक्रिया में दोनों दिशाओं में डेटा ट्रांसमिट होता है, ठीक है, वो भी एक ही समय में। बात को आप समझ रहे हैं। इसके एग्जाम्पल की अगर हम लोग बात कर लें तो इसके एग्जाम्पल जो होंगे, जैसे आपका लाइन हो जाएगा, ठीक है। लाइन के अलावा क्या हो सकता है, फ़ोन कॉल हो जाएगी, ठीक है। फ़ोन कॉल, फ़ोन कॉल में क्या होता है, आप किसी से बात करते हैं तो आप भी बोलते रहते हैं, वो भी बोलते रहते हैं, दोनों अगर एक साथ बोल देंगे तब भी दोनों लोगों को आवाज़ सुनाई देगी। और ये यहाँ वॉकी टॉकी में नहीं होता है, ठीक है, एक ही बंदे की आवाज़ एक एक को सुनाई देगी। और इसमें क्या रहता है, दोनों लोगों को दोनों सुनाई देगी। लाइन में क्या रहता है, एक सिस्टम से आप दूसरे सिस्टम को फाइल भेज रहे हैं और सेकंड वाला सिस्टम वाला अगर आपको तुरंत भेज देगा तो आपको भी रिसीव हो जाएगी एक ही समय में और उसको भी रिसीव हो जाएगी एक ही समय में। बात को समझ गए ना आप लोग, ठीक है। तो एक ही समय पर यहाँ पे पूछा भी यही गया, एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डेटा भेजने के लिए कौन सी डाटा संचार विधि की विधि का प्रयोग किया जाता है, तो आप लोगों को पता चल गया होगा, वो होता है full duplex. Option number D इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का कार्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का कार्य नहीं है। एक तो आपको ऑप्शन में दे रखा है प्रोसेसिंग, दूसरा कंट्रोलिंग, दूसरा इनपुटिंग और फिर अंडरस्टैंडिंग।
तो देखिए प्रोसेसिंग ये भी कंप्यूटर करता है, कंट्रोलिंग ये भी कंप्यूटर करता है, इनपुटिंग ये भी कंप्यूटर करता है, लेकिन ये जो अंडरस्टैंडिंग होता है ये कंप्यूटर के अंदर नहीं होती। जो आपको इंस्ट्रक्शन देंगे वो वही करेगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग। जिस दिन कंप्यूटर के अंदर अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई ना तो आपका काम ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो कंप्यूटर का कार्य क्या नहीं है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का अर्थ है। कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ होता है? Human brain, computer program, computer circuit या फिर हार्ड डिस्क। तो कंप्यूटर के संबंध में सॉफ्टवेयर का अर्थ होता है कंप्यूटर प्रोग्राम, ठीक है। कंप्यूटर प्रोग्राम जो होता है वो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होता है। अभी मैंने बताया था ना डॉट ई का एग्जाम्पल लेकर के, ठीक है। तो कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का अर्थ होता है कंप्यूटर प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा हार्डवेयर है लेकिन सॉफ्टवेयर नहीं है। ऑप्शन में दे रखा है Excel, printer driver, control unit, operating system. तो देखिए जो एक्सेल होता है ये भी सॉफ्टवेयर है, और आपका प्रिंटर ड्राइवर होता है ये भी इंस्टॉल किया जाता है, ये भी सॉफ्टवेयर है। ओएस तो आपका सॉफ्टवेयर होता है, लेकिन ये जो कंट्रोल यूनिट दिया हुआ है ये आपका जो है हार्डवेयर होता है, ठीक है। ये सिस्टम में लगा होता है, ये कोई सॉफ्टवेयर नहीं होता कि सिस्टम में इंस्टॉल किया जाए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इंटरनेट पर सर्वर से सूचना प्राप्त करने के संदर्भ में कंप्यूटर के प्रोसेस का अर्थ निम्नलिखित में से क्या होता है। जब आप इंटरनेट पे इंटरनेट यूज़ करते हैं तो वहाँ पे जब आप कोई सूचना प्राप्त करते हैं तो कंप्यूटर का जो प्रोसेस होता है उसे क्या कहते हैं, ये पूछा गया है। ऑप्शन में दे रखा है अपलोडिंग, गैदरिंग, इनपुटिंग या फिर डाउनलोडिंग। अब आप मान लीजिए आपने सिस्टम लिया, उसमें इंटरनेट कनेक्ट किया और आपने ब्राउज़र खोला और वहाँ पे आपने साइट इनपुट की W W W dot Google dot com, तो आपके पास में जो वेब पेज खुल के आएगा वो पहले क्या होगा, वो पहले डाउनलोड होगा, फिर वो आपके सामने उसका इंटरफेस दिखेगा। तो ये जो कंप्यूटर का प्रोसेस होता है ये आपका डाउनलोडिंग कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समस्त कंप्यूटरों में लागू होती है, क्या लागू होती है भाई? मशीनी भाषा, बेसिक भाषा, कोबोल भाषा, फोरट्रान। तो समस्त कंप्यूटरों में जो लागू होती है वो आपकी होती है मशीनी भाषा, ठीक है। मशीन इनपुट के थ्रू उसमें सारे काम होते हैं। इसके अलावा मैंने आपको कोबोल के बारे में लास्ट वीडियो में बताया था, वो आप लोग देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट था। फोरट्रान के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। फोरट्रेन, फोरट्रान क्या होता है? फोरट्रान का मतलब होता है फार्मूला ट्रांसलेशन, ठीक है। क्या होता है? फार्मूला ट्रांसलेशन।
फार्मूला ट्रांसलेशन, ठीक है। ये एक लैंग्वेज होती है, language for programming, specially specially suitable for numeric and scientific computing, ठीक है। न्यूमेरिक और साइंटिफिक कंप्यूटिंग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है फोरट्रान का। बाकी डिटेल में मैं किसी दिन आपको जो है सारी जितनी भाषाएं हैं उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा ओवरव्यू दे दूंगा। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं जो फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। पिछले वाले वीडियो में मैंने काफ़ी सारे फुल फॉर्म कराए थे, आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पे ऊपर आपको मैं जो है लिंक दे दूंगा उस वीडियो का। तो इसमें पूछा गया है डीटीपी का पूर्ण रूप क्या है। देखिए बिल्कुल मिलते जुलते सारे ऑप्शन हैं, गलती की उम्मीद हो सकती है, इसमें गलतियां हो सकती हैं। डीटीपी का पूर्ण रूप पूछा है, daily text printing, desktop printing, daily text publishing या फिर डेस्कटॉप पब्लिशिंग। तो जो डीटीपी का पूर्ण रूप होता है वो आपका होता है desktop publishing. Option number D इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से केबी किसका लघु रूप है, यानी केबी का फुल फॉर्म पूछा है इन शॉर्ट, ठीक है। तो केबी का फुल फॉर्म क्या होता है, ऑप्शन में दे रखा है kilobyte, key block, kit bit, की बूट। इतने क्लोज्ड ऑप्शन होते हैं कि आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर एक, किलोबाइट, ठीक है। केबी का फुल फॉर्म होता है किलोबाइट। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, one zero two four K B is equal to one M B, ठीक है। एक हज़ार चौबीस के बी बराबर होता है एक एम बी के, या आप ये कह सकते हैं एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होते हैं। कभी-कभी ये पूछ लेता है तो याद रखिएगा आप लोग, वैसे तो पता होगा सभी लोगों को। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का उदाहरण है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का उदाहरण क्या है, किस चीज़ का उदाहरण है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, प्रोसेसिंग डिवाइस या फिर इनपुट डिवाइस या फिर ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम। तो जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है वो आपका क्या होता है, वो एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। जब आप सिस्टम यूज़ करते होंगे तो वहाँ पे आपको मिलता होगा एम एस ऑफिस सूट, ठीक है। जब आपको एम एस ऑफिस मिलता होगा तो वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती होंगी। जैसे पहले नंबर पे आपका हो गया एम एस पिक्चर मैनेजर, ठीक है, एम एस पिक्चर मैनेजर, ठीक है। और दूसरा आपका जैसे हो गया आपका एम एस आउटलुक, आउटलुक हो गया, एम एस आउटलुक हो गया, ठीक है। और फिर आपका एम एस वर्ड हो गया, जो मैंने बताया ही इसमें क्वेश्चन में। एम एस वर्ड के बाद में आपका हो जाता है एम एस एक्सेल हो जाता है, एम एस एक्सेल हो जाता है। एम एस एक्सेल के बाद में अगर देखें तो एम एस पावर पॉइंट हो जाता है, पावर पॉइंट। और उसके बाद में अगर बात करें तो क्या होता है भाई बताइएगा, एम एस एक्सेस हो जाता है, एम एस एक्सेस। और फिर बात करें तो और क्या आपको देखने को मिलता है, फिर आपको देखने को मिलेगा एम एस ग्रूव, और बात किया जाए तो क्या देखने को आपको मिलेगा, फिर आपको देखने को मिलेगा M S one note, M S one note. और बात करें आगे बढ़ें तो क्या देखने को मिलेगा, और आपको देखने को मिलेगा M S publisher, M S M S publisher, ठीक है। और भी कई सारे मिलते हैं, इतने मुझे याद थे तो मैंने आपको बता दिया। तो ये सारे क्या हैं, ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। कभी भी आपसे इनमें से किसी का भी नाम लेकर के अगर आपसे पूछ ले कि ये क्या है, तो आप सीधे बताएंगे कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये आज हमारा आखिरी प्रश्न होगा। निम्नलिखित में से किस टेक्नोलॉजी का प्रयोग कंप्यूटर डिस्क सीडी में क्या होता है? ठीक है, सीडी आप लोग यूज़ करते होंगे, सीडी डीवीडी, तो इसमें पूछा गया है किस टेक्नोलॉजी का प्रयोग सीडी में किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन में दे रखा है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, लेजर या फिर मैकेनिकल। तो मैं आपको बताना चाहूँगा सीडी में, कॉम्पैक्ट डिस्क में हमेशा लेजर का प्रयोग किया जाता है, लेजर टेक्नोलॉजी से इसे बनाया जाता है। ठीक है, तो I hope इतनी बातें आप सभी लोगों को क्लियर हो गई होगी। जो इंपॉर्टेंट लगा होगा उसके नोट्स आप लोगों ने बना लिए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों आप लोगों से मैं फिर मुलाकात करूंगा कुछ अच्छे प्रश्नों के संग्रह के साथ में, कुछ अच्छी चीज़ों के साथ में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और अगर आपकी कोई क्वेरीज है, आप कमेंट के माध्यम से हमसे नहीं पूछ पाते हैं, तो हमारी ईमेल आईडी दी हुई है UPSSSC lectures online at the rate Gmail dot com. आप इस पर हमसे सीधे संपर्क कर सकते हैं। Thank you.